बसाला टोफू बनाने के लिए हम एक कप सोईबीन लेंगे जिसे हम पानी में भिगोकर राद भर रखतेंगे अगले दिन तक ये फूल जाएंगे इन मिक्सी में पानी के साथ इसे ग्राइंड कर लेंगे उसके बाद हम इस मिक्सीर को एक साफ कपड़े से छान लेंगे अब इस दूद को हम मीडियम हाई सेख पर रखकर इसे गरम कर लेंगे इसमें एक छोटा चमच नमक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ धनिया और भुना हुआ एक छोटा चमच जीरा डालेंगे जब दूद तेज गरम हो जाए तो उसमें एक बड़ा चमच नीम्बु का रस डालेंगे जब दूद बढ़ जाए तो इसमें एक कब पानी डालेंगे और इसको इस साफ कपर से छान देंगे पनीर को सेट करने के लिए हम लगभग इसे दो से तीन घंटे के लिए भारी बजन के नीचे रखतेंगे और यह मसाला टोफू हो गया तैयार पनीर की तरह ही आप इसका शाही टोफू या टोफू टिकका भी बना सकते हैं